नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है प्रिजापति श्टडी पॉइंट यूटूब चैनल पर दोस्तों आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक रिव्यू के बारे में ठीके और इसमें हम जीडी के टॉपिक और सभी चीज़ें जो भी आपकी हुई है यहां मिला है तो कोई बात नहीं आपको तो रिव्यू देखना है और जीडी के जो नए टॉपिक है वह आपको कैलकुलेट करने हैं तो सबसे पहले देखे इन्होंने के शेर किया कि सबसे पहले हमारी एंट्री यहां पर हुई थी पांच चालिस एम पर ठीक हैं उसके बाद फिर सर एंट्री होते डोकुमेंट वेरिफिकेशन हुआ फाइव एरमेन सेलेक्शन सेंटर औल्ड पाली रोड जैपुर एरिया नियर एर फोर्स इस्टेशन सब गार्ड रूम जोधपुर राजिस्तान इन्होंने पूरा एड्रस वहां का सेर किया है यह मेरा सेंटर था फिर र इंपोर्टिंग थी बर प्रजेंट थे 185 से लेकर दोसों के बीच में तो यहां पर एबसेंट का जो क्राइटीरिया काफी हद तक ज्यादा रहा है उसके बाद 5-6 कंडिडेट यहां पर रेजेक्ट हुए तो देखिए यहां पर रनिंग में बहुत ही कम अच्छा 5-6 कंड से अराउंड 500-700 मेटर ग्राउंड था ठीक है वहाँ तक बस में ले जाए गया हमको उसके बाद गुरूप था मतलब की ग्राउंड ऐसा था कुछ ट्रेक टाइप में ठीक हो ठीक कर लेकिन हो थोड़ा ट्रेक टाइप में था 65-70 का 3 बेच में complete करा दिया मतलब 65-70 के बीच में एक बेच बनाए गया था और 3 बेच में complete कराए गया ठीक है हमारे बेच में 3 इनके बेच में 3 out होए साइड ऐसा लगता है मुझे push up and squats में around 7 से लेकर 8 candidate को out दो जोदपूर सेंटर माना जाता है physical के लिए और physical भी क्या running में तो सभी लोग पूरा time देते कहीं भी लेकिन जोदपूर सेंटर all इंडिया के अंदर जाना जाता है अपनी push up and squats के लिए यहाँ पर जो candidate है उनको काफी मात्रा में निकाला जाता है guys पहले भी आपने सुना होगा एक बार नेवी के physical हुआ था वहाँ पर 60% candidate आउट इन push ups तो बहुत ही यहाँ का वो criteria टफ रहता है इस चीज को लेकर ध्यान दिजेगा उसके बाद last में 121 बचे थे physical के बाद 20 पहले 20 marks का grammar test हुआ फिर adaptability test हुआ यानि कि SRT then GD में मेरा topic यहाँ पर देखे गाईज यह topic है मैंने आपको करा दिया है अपनी जो book है दिया आपने परचेज नहीं किया तो आप परचेज कर सकते है लिंक given in the description ठीक है आपको SRT के अलग से चाहिए जीडी के अलग से चाहिए दोनों combined book है वही material है वह भी आप परचेज कर सकते है लिंक description में दिया हुआ है यहाँ पर देखे जो मैंने topic कराया था आपको pollution वह pollution था लेकिन उसमें आपका सभी था due to smog air pollution noise pollution सभी चरह के pollution थे और यहाँ पर आपका topic है वह सभी चीजे मैंने आपको कराई थी स्मोग सोरी ठीक है स्मोग प्लस फोग बराबर स्मोग एर क्वालिटी इंडेक्स के साथ मैंने explain किया अच्छा उन्हों थी पूची गई थी उन्होंने बहुत इजी था simple 10 प्रिपोजिशन अच्छा यह बात करें गईज वहाँ जो 20 नंबर का इंगलिज ग्रामर का टेस्ट हुआ था ना उसके अंदर यहाँ पर इन्हों पूचा हुआ है बहुत इजी था simple 10 प्रेजंट अंड आर्टिकल फिलब वेस्ट वेरी इजी इतना इजी कि आप एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते जो 20 कुश्चन का ग्रामर का टेस्ट हुआ था उसके बारे में बता रहें कि इतना इजी था कि आप एक्सपेक्ट भी नहीं यानि कि मेडिया के सोतंतरता वही आपकी सभी चीज़े हैं यह topic है इनके थोड़े नाम बदल जाते हैं बट explanation वही होती है mobile phone beneficially for youth यह भी मैंने आपको अपनी बुक के अंदर करा हुए general society related topic थे only two आजी सर यहां उन्होंने बोला कि honest हो जाए डरने की कोई जरूरत नहीं students को full support करते हैं बस उनकी instruction पर follow करे last two time से qualified करता आ रहा हूं मैं पर medical refer मिलता है तो इस भाई को refer medical मिलता है इसके लिए में कामना ही करता हूं किस बार इनका medical fit हो जाए वो clear नहीं होता और रह जाता हूं medical January 2020 में इनका 17 January को Friday को इनका guys medical है तो इस तरह से इन्होंने अपना जो review ह guys वो share क्या और finally इन्होंने बताया कि 110 से लेकर 117 candidate मतलब इन्होंने गिरा नहीं लेकिन 110 से लेकर 117 के बीच में finally selection हुआ है तो 240 में से आप देख सकते हैं कि आधार 50% का जो ratio है guys वही यहां पर चल रहा है तो इस तरह से यहां का जो review है वो रहा है और जो topic है वो मैंने आपक बहुत सारे लोग उसका नाम पूछ रहे थे तो आपको description में जाना है इस वीडियो के और वहां पर उसकी link मिल जाएगी उस पर click करना है PDF format में आपके पास वो download होकर आ जाएगी ठीक है आप उसे download करके अपने phone के अंदर save कर सकते हैं guys जो आपके लिए बहुत benefit होगा उस topic से मेरता हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए सभी को जैहिंद जैवाद